दिलीप जायसवाल जी और विजय खेमका जी, आप लोगों के साथ भी हमारा सेशन रहेगा स्टार्ट, लेकिन पहले पप्पू यादव जी के साथ हम इस बातचीत के सिलसिले को आगे बढ़ाएं। पप्पू यादव जी, मुझे लग रहा है कि आ, मैं उस कुर्सी पर बैठूं, माइक हाथ में थामूं, दो घूंट पानी पीऊं और पहला सवाल करूं, उससे पहले आप बहुत कुछ कहना चाहते हैं, थोड़ा कुर्सी पर इत्मीनान से बैठ जाइए और उसके बाद फिर
डिप्टी सीएम जा रहे हैं क्या? गुरुद्वारा कमेटी के अध्यक्ष जी आप लोग बैठ जाइए, सरकार की बड़ी बड़ाई किए हैं, बैठिए। नहीं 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 ले।
देखिए पप्पू जी ने आग्रह किया, पप्पू जी ने बात रखी और कैमरा फोकस कीजिएगा डिप्टी सीएम जी के पास, क्योंकि वो जा रहे थे एक और कार्यक्रम में उनको शामिल होना है, लेकिन यही यही सीमांचल की धरती और माटी की बात निकलकर सामने आई है कि एक दूसरे को बात बताते हैं, सुनते हैं और कहते हैं। इसलिए जोरदार तालियों के साथ मैं चाहूंगा कि सब इस स्पिरिट सब इस स्पिरिट का जरा स्वागत कीजिए।
वो हमारे परिवार के हैं, हमारे घर से भी हैं, जहां से मेरा घर है।
चलिए जरा परिवार से बढ़कर बात मुद्दे पर आ जाएं।
हाँ, बहुत बहुत बधाई।
मैं दो घूंट पानी पीता हूं, अपनी बात रखिए।
नहीं नहीं, पहले मैंने तो हमारा वैसे ही लोग खाने में लगे हुए हैं, सुनते कहाँ हैं Bihar के लोग।
ऑडियो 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 जो है ना सर, पप्पू जी, ऑडियो यहां पर सुनाई दे रहा है, इसलिए जो भी आप बात बोल रहे हैं, और वैसे भी आपको तो माइक की जरूरत नहीं है, लेकिन आप, मैंने यही कहा था कि दो घूंट पानी पी लो उससे पहले, क्योंकि अभी तक कार्यक्रम को बड़ी गहनता के साथ आप देख रहे थे, सुन रहे थे।
क्या मैं आप पी लें, पी लें, पी लें, आप पी लें, पी लें।
बताइए, आत्मनिर्भर बिहार पूर्णिया की बात।
मुझे लगता है कि आपने मंच दे दिया सिर्फ व्यक्ति को, Bihar की बात कम हुई, व्यक्ति ने अपनी अपनी बात ज़्यादा कर ली। सर्वधर्म समभाव वसुधैव कुटुंबकम और सार्वभौमिकता का पथ जी झारखंड एक अच्छे पथिक के रूप में आगे बढ़ते रहे। शुभकामनाएं मेरी। आप उप मुख्यमंत्री जी और दिलीप जायसवाल जी दोनों आदमी जा रहे हैं, जाने दें और आप लोग बैठ जाएं। गुरुद्वारा कमेटी के हमारी बात आप तक चली जाएगी। मैं धन्यवाद दूंगा पूर्णिया के सभी बंधुवर, मानवर, बुजुर्ग, गार्जियन, बहनों को, बेटियों को, छात्र युवा साथियों को। यहाँ बहुत सारे जनप्रतिनिधि बैठे हैं, प्रमुख हैं, मुखिया जी हैं। मैं सबका सम्मान करता हूँ, हृदय से मैं प्रणाम करता हूँ आप सबको। आप सरकार के लोग में विधायक जी यहाँ हैं।
कैसे आत्मनिर्भर बिहार की कल्पना आप करते हैं? मुझे पहले तो मैं रविंद्र जी बिहार के बारे में आपको बता दूं,
नहीं आप सर, मैं ये कहना चाहूंगा, आपने इतनी बातें कही, आप चाहते हैं कि आत्मनिर्भर बिहार बने या नहीं बने?
अब आप पंद्रह साल
बिहार आत्मनिर्भर बने कि नहीं बने?
पहले मेरी बात समझ लीजिए।
नहीं, हाँ का हाँ या ना में जवाब है ना इसका। तो बिहार आत्मनिर्भर बने, हाँ या ना?
मुझे तो आप पहले ये बताइए ना कि आत्मनिर्भर बनाना आप चाहते हैं या ना।
हम तो चाहते हैं, इसीलिए तो इस मंत्र के साथ यहां पर आए हैं।
तो आप अपनी आप अपने सरकार को कहिए ना, पंद्रह साल तो हो गया।
आप सरकार जनता की है, आपकी भी है, हमारी भी है।
मैं मैं सिर्फ आपसे इतना बात कहना चाहूँगा कि पहले बहुत गंभीरता से सर सुन लीजिए।
ठीक है,
तेरह करोड़ की आबादी है, इक्यानवे प्रतिशत लगभग यहाँ पर एक बीघा से नीचे जमीन वाले लोग हैं। चालीस प्रतिशत लोगों के पास एक डिसमिल जमीन नहीं है। जीरो पॉइंट जीरो से लेकर के छह वर्ष के उम्र तक अड़तीस दशमलव सात प्रतिशत गरीब बच्चे भूख से तड़पते हैं यहाँ बिहार में। ये मेरी रिपोर्ट नहीं है। एजुकेशन और की बात तो मैं बाद में आऊँगा। एजुकेशन की बात करने वाले को यह पता ही नहीं है भारत में साक्षरता कितनी है और एजुकेशन आज़ाद हिंदुस्तान के बाद कितनी है। कई करोड़ लोग स्कूल में एडमिशन लेते हैं। बिहार में चार हजार, आप टोकिएगा नहीं,
मैं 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 इस कार्यक्रम का क्योंकि संचालक नहीं, मैं संचालक हूं, मैं थोड़ा संचालन की एक बात कर दूं। मेरी टीम के जो भी सहयोगी मयंक विशेष तौर पर अगर सुन रहे हो, आपकी अपनी बात कंटिन्यू रखिएगा कि दिलीप जायसवाल जी, जैसा पप्पू जी ने यहाँ पर कहा कि वो भी जा रहे हैं, तो दिलीप जायसवाल जी को हम यहाँ पे मोमेंटो स्मृति चिन्ह नहीं दे पाए, तो मयंक जल्दी से प्लीज दिलीप जायसवाल जी अगर जा रहे हैं तो उन तक मोमेंटो पहुंचा दीजिएगा। विजय खेमका जी भी अभी अभी हमारे साथ मौजूद हैं, नहीं तो उन तक भी पहुंचा दीजिएगा अगर वो कार्यक्रम से निकल चुके हैं। प्लीज पप्पू जी, ये संचालन की बात थी, अब अपनी बात।
जिन लोगों ने बिहार के बारे में यहां पर आपको कही, उनको यह भी पता नहीं है कि बिहार के पर कैपिटा इनकम एक व्यक्ति की आमदनी सालाना चालीस हजार तीन सौ बहत्तर रुपया है। भारत की आमदनी एक लाख पैंतीस हजार छह सौ चौसठ रुपया। हरियाणा के एक व्यक्ति की आमदनी दो लाख पैंतीस हजार रुपया और बिहार के एक व्यक्ति की आमदनी चालीस हजार तीन सौ पैंसठ रुपया। फर्स्ट एक व्यक्ति की आमदनी 9.2 प्रतिशत एजुकेशन ग्रोथ है बिहार का, जिसमें महिलाओं का एजुकेशन ग्रोथ है 1.1।
आदिवासी दलित माइनॉरिटीज का एजुकेशन ग्रोथ है 0.9। प्राइमरी स्कूल 1.36 करोड़ लोग एडमिशन लेते हैं। मिडिल क्लास आते आते 76 लाख लोग बचते हैं। इंटर आते आते 20 लाख मात्र बच्चे बचते हैं। और बीए क्रॉस करते करते, आश्चर्य होगा आपको Bihar में और भारत की बात, मैं दिल्ली की बात बता रहा हूं, 20 लाख बच्चे ही पीजी कर पाते हैं हिंदुस्तान में सालाना, और Bihar में मात्र ग्यारह लाख तैंतीस हजार बीए क्रॉस करता है सालाना। 8,400 पंचायतों में 4,665 पंचायत में मिडिल स्कूल नहीं है। अब मुझे समझ में नहीं आता, लगभग 3,882 हाई स्कूल नहीं है। एक बार भारत में जो टीचर पास कर जाता है फिर दोबारा वो कभी किताब पलटता ही नहीं है, कभी उसके एग्जाम नहीं होते अदर कंट्री के तरह, कभी उन्हें ये मन में भी नहीं होता है कि क्या मेरा भी 6 साल के बाद, 3 साल के बाद कोई कोर्स होगा जिसमें मुझे पढ़ने की या एग्जाम देने की जरूरत है। Bihar में जब ट्रेनिंग कॉलेज ही नहीं है तो आप मास्टर को ट्रेन कहां से करोगे? क्या आप इतने बड़े विद्वान हो? A plus B whole square minus two B square रट्टू बाल रट के आए और आप रिपोर्ट बनाने की तैयारी कर लिए। एजुकेशन का मतलब क्या होता है? एजुकेशन तो अमेरिका में है, अब्रॉड में है, यूरोप में है, पूरी दुनिया को समाप्त करने की तैयारी करके बैठा हुआ। एजुकेशन का मतलब होता है विज्ञान और अध्यात्म के आधार पर एक मॉरल एजुकेशन के साथ एक व्यक्ति का निर्माण। Bihar में आप जिस एजुकेशन की बात आप करते हैं, 20,000 करोड़ रुपया सालाना हम Bihar से बाहर पैसा देते हैं एजुकेशन में पढ़ने के लिए, 20,000 करोड़। एक एमबीबीएस बनने के लिए 1.5 करोड़ सरदार जी, Nitish Kumar जी के बारे में जानिए, 1.5 करोड़ रुपया 50 लाख हम देते हैं सिर्फ उस मेडिकल कॉलेज को डोनेशन। 50 लाख रुपया खर्च होता है फीस और 50 लाख रुपया खर्च होता है सिर्फ रहने जाने पर। 1.5 करोड़ रुपया हमारा सालाना खर्च होता है एक मेडिकल कॉलेज का।
देखिए पप्पू जी, मैं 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 इसलिए रोक रहा हूं कि अगर इतना हम डिटेल में जाएंगे तो फिर मुझे नहीं, मैं, आप, आप अपनी बात रखिए, लेकिन उस तरीके से आ, इतनी डिटेल में जाएंगे तो बहुत ज्यादा बात बड़ी होगी।
सर, आप, आप आत्मनिर्भर, सर एक बात पहले तो आप Bihar की मानसिकता बदल दीजिए ना।
हाँ नहीं, और इसमें एक, एक मेरा क्वेश्चन ये है, मेरा क्वेश्चन इसमें ये है कि जो, चलिए ठीक है, आप बोलिए।
Bihar की मानसिकता, Bihar की मानसिकता सर मेरी एक बात समझिए, Bihar की मानसिकता लोगों की जिंदगी जीने की है ही नहीं।
Bihar की मानसिकता फ्यूचर की है ही नहीं। Bihar की मानसिकता है चपरासी बनो, मास्टर बनो, सिर्फ सरकारी नौकरी करो, उद्यम उद्यमी ना बनो।
और जो आईएएस बनते हैं, जो आईएएस बनते हैं,
सर मैं वही बात है तो मैं कह रहा हूं, सर्विस में जाने की गुजरात की मानसिकता सर्विस में जाने की नहीं है।
आपने सर्विस में चपरासी का जिक्र किया ना, चपरासी के नौकरी, चपरासी के लिए बीटेक वाला भी अप्लाई करता है आज की तारीख में।
सर मैंने वही बात मैंने कहा सर, मैंने कहा कि चपरासी बनो, नौकरी करो। मैंने कहा कि सिर्फ कोई भी नौकरी प्राप्त करो। एक व्यक्ति यहां पर सम्मान एक चपरासी का है, एक आईएएस का है, नौकरी करने वालों का है, लेकिन जो आदमी दस व्यक्ति को रोजगार दिए हुआ उसका रेस्पेक्ट Bihar में नहीं है। जिसके चलते Bihar का जो फ्यूचर है, जो यूथ है, वह अपना उद्यमी नहीं बनना चाहता है। पहले आप इस मानसिकता को तो चेंज करिए। सर Bihar में आप बहुत क्लियर समझिए, पंद्रह सालों के अंदर पहली बार Nitish Kumar जी ने एक मीटिंग बुलाई, ग्यारह हजार छह सौ अठहत्तर रुपया उन्होंने पूंजी निवेश के लिए प्लान बनाया, पेपर पर रही सात सौ छत्तीस रुपया बाद में पूंजी निवेश करने की बात आई। तीन बार मीट Nitish Kumar और Nitish Kumar के वित्त मंत्री सुशील मोदी ने किया। चौबीस उद्योगपति को Bihar लाने की बात की, सोलह सालों में सात सौ तीन, सात सौ छत्तीस भी हम पूंजी निवेश नहीं कर पाए। एक पूंजी निवेश आप उस पर नेट पर चले जाइए, उसको देख लीजिए, और एक फैक्ट्री नहीं ले पाए। सर मेरे पास, मेरे पास अब मैं आ रहा हूं सर, बगल में सर, बगल में जूट, बगल में पेपर मिल, बगल में ये मक्का का जमीन है।
नेट पर वो तो दिख रहा है, वो तो वो तो जमीन पर दिख रहा है, नेट पर जाने की जरूरत नहीं है।
पहले हमारे यहां जूट हुआ करता था। थर्टी, ये अभी ड्रेनेज के बारे में बोल के गए। अब उप मुख्यमंत्री को पता ही नहीं है कि पूरा नदी नाला पर माफियाओं का कब्जा हो गया, सारा नदी की जमीन माफियाओं ने कब्जा कर लिया। ये ड्रेनेज को पानी ले कहां जाएंगे? इनको कुछ समझ में नहीं आता उप मुख्यमंत्री जी को। ये ड्रेनेज सिस्टम की बात करते हैं, फारबिसगंज में बाढ़ क्यों आई? सारी आप पूर्णिया की बात करिए ना, थर्टी प्रतिशत वाटर लॉगिंग है Bihar में, सेवेंटी प्रतिशत बाढ़ होता है Bihar में, और थर्टी प्रतिशत सुखाड़ होता है Bihar में। अब मुझे समझ में नहीं आया कि थर्टी प्रतिशत वाटर लॉगिंग है, जमीन है, दुनिया का सबसे ज्यादा, आपको आश्चर्य होगा, ये जो मोती है मोती, सर ये बेसरा की मोती Bihar की सबसे डेवलपमेंट करने वाली मोती हुआ करती थी मेरे यहां। आज दुनिया में जितनी पोखर नहीं है उससे ज्यादा पोखर मेरे पास है, Bihar में है। हम मोती पैदा कर सकते हैं। छियानवे पॉइंट सेवन प्रतिशत मखान इंडिया में, Bihar में होता है, छियानवे। लेकिन आप हमको एक बात बताइए, इन्होंने सीवरेज प्लांट की बात कर दी, इन्होंने सारा केनाल और नहर, नदी, जितना नदी है वो
पप्पू जी आपने बात रखी, आप आगे भी बात रखेंगे, लेकिन एक सवाल मेरा थोड़ा सा ले लीजिए, वो ये कि आत्मनिर्भर बिहार बनाने के लिए हालिया विधानसभा चुनावों में जनता ने चुना किसको,
सर मुझे एक बात समझ, सर मैं एक, सर मैं एक बात बहुत क्लियर रविंदर जी समझिए, अब जनता को इस रूप में मत देखिए।
और आप भी चुनाव में थे, ये जो बातें आप रख रहे हैं आपने चुनाव में भी बातें रखी हैं,
यदि इस रूप में जनता को देखिएगा, जनता के बारे में मेरी समझ साफ है। जिस देश की जनता ने बुद्ध को, नानक को, कबीर को, राम को, रहीम को, मोहम्मद को, आप उस पर मत जाइए, किसी को नहीं बख्शा है। कब बख्श बकस दिया इस देश की जनता ने किसको? बुद्ध को आज तक एक्सेप्ट नहीं कर सका इंडिया। हम अड़तीस कंट्री में गए, इंडिया के धरातल में जिस जो समाज की बात आप करते हैं, बुद्धम शरणम गच्छामि, उसने एक तस्वीर नहीं लगा पाई।
लेकिन पहले राहुल से बुद्ध बने ना, वो पहले राहुल से बुद्ध बने ना, उसके बाद ही तो।
आप, आप सर, सर बुद्धम, आप एक बार बहुत क्लियर समझिए, बिहार के पास क्या प्रोस्पेक्ट है। बिहार के पास सबसे बड़ा प्रोस्पेक्ट है कृषि। कृषि। अब आप कृषि पर बात क्यों नहीं करते हैं जनाब? हमको तो समझ में नहीं आती। कृषि पर आधारित उद्योग की बात क्यों नहीं करते हैं? ये तो क्लियर बताइए। आप मक्का, लीची, मखान, हमारे पास पशुपालन, डेनमार्क से ज्यादा दूध, हमारे पास मछली, हमारे पास मुर्गी, हमारे पास लीची, हमारे पास आम, हम, हमारे पास गन्ना। हम 40% चीनी देते थे भारत को, 40% चीनी, और आज नतीजा ये हुआ 36 मील था चीनी मिल मेरे पास, हम 10 पे आके रुक गए। रीगा चीनी मिल आज से 10 दिन पहले बंद हो गया। सर आप रोजगार कहां से दोगे? दो सबसे बड़े मुद्दे हैं
मतलब आत्मनिर्भर बिहार के लिए कृषि के रास्ते से गुजर कर जाना होगा।
सर, आप इसको समझ लीजिए बहुत क्लियर। आप अभी जितनी बड़ी युद्ध हो रही है, मैं आप एमएसपी को धान और मक्का, धान गेहूं से जोड़ते हो, मत जोड़िए। एमएसपी को आप मखान से जोड़िए, मछली से जोड़िए। वर्ल्ड में सबसे ज्यादा नदी मेरे पास है, बिहार के पास। हम सर दुनिया को मछली दे सकते हैं, लेकिन मेरे पास बाजार नहीं है। हम दुनिया को मखान दे सकते हैं, मेरे पास बाजार नहीं है। मेरे पास मेहनत करने वाले मजदूर हैं, मेरे पास मेहनत करने वाले किसान हैं। आपको आश्चर्य होगा, जिस पूर्णिया में मैं बैठा हुआ हूं, ये एशिया का नंबर वन गुलाब बाजार, गुलाब बाग बाजार समिति एशिया का नंबर वन समिति हुआ करता था। आपको आश्चर्य होगा, चले गए मुख्यमंत्री जी, हम महानंदा से लेकर के कोसी, गंगा से लेकर के बूढ़ी गंडक, भूथी बलान, बलान, केहर, कन्हर, हम कई नदियों से हम घिरे हुए हैं। हम कभी इस बात की कल्पना ही नहीं करते हैं। हमारे यहां जूट समाप्त हो गया, अब हम मक्का पर आए। मक्का मेरा बेसिक रिफॉर्म किया है कोसी सीमांचल को और मिथिलांचल को सबसे ज्यादा, और उसके बाद हमारे यहां दूध उत्पादन की क्षमता, मखान की क्षमता, हमारी मोती की क्षमता, माछ की क्षमता सबसे ज्यादा है।
पप्पू जी अब थोड़ा दूसरे टॉपिक पे आते हैं। बिल्कुल आप सही कहे। देखिए, कृषि के अलावा अगर हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, नहीं नहीं, मैं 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 इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं, मैं डेवलपमेंट की बात करूं, नहीं आपको, लेकिन शहरों की जरूरत है, आपको आपको घरों की जरूरत है, आपको घर देने हैं, शहर बनाने हैं, और आपको शहर भी बसाने हैं, आपको गांव के लोगों की भी।
नहीं कर सकते सर, कृषि सर, एग्रो वेस्ट इंडस्ट्री के अलावे Bihar सर, मैं मैं वही बातें तो आपको कह रहा हूं सर, मुझे तो समझ में नहीं आता है। शिवहर की एक व्यक्ति की आमदनी है सात हजार तीन सौ बहत्तर और पटना की एक व्यक्ति की आमदनी है तिरसठ हजार कुछ, और Bihar के बीस जिले में पर व्यक्ति की आमदनी है आठ हजार छह सौ कुछ। Bihar के किसानों की आमदनी है चार हजार तीन सौ बहत्तर रुपया मंथली। हम जिस फार्मर की बात करते हैं सर, आप हमको एक बात बताइए, चालीस प्रतिशत लोगों के पास एक डिसमिल जमीन नहीं है। आप पलायन की बात करते हैं, पंद्रह साल Nitish Kumar जी को सरकार में हुआ, पलायन पर Nitish Kumar जी से आप ये क्यों नहीं पूछते हैं कि एक साल में लगभग एक करोड़ छत्तीस लाख लोगों का पलायन होता है Bihar से। इस बार सत्ताईस लाख लोग आए कोरोना वायरस में। नीतीश जी को इस बात की जानकारी भी नहीं होगी। बाय रोड आए, पैदल आए, वो बाय ट्रेन नहीं आए। सत्ताईस लाख लोग, जिस ज्योति को आपके प्रधानमंत्री ने कल नाम लिया ना, उस ज्योति के आत्मनिर्भर बनने के लिए पप्पू यादव को दो लाख रुपया पहुंचाना पड़ा, नरेंद्र मोदी ने नहीं पहुंचाया। इस भारत के मजदूरों के अकाउंट में सोलह करोड़ रुपया पप्पू यादव को आपके द्वारा देना पड़ा।
रास्ता कहां से निकलेगा पप्पू जी?
सर रास्ता साफ क्लियर है, एग्रो सर रास्ता क्लियर है।
रास्ता कौन निकालेगा, निकलेगा कहां से?
तीन रास्ते हैं Bihar के। फर्स्ट रास्ता है कृषि, एग्रो वेस्ट इंडस्ट्री। दूसरा रास्ता है मेरे पास कि आप सबसे ज्यादा पैसा कहां ले जाते हो, तो सबसे ज्यादा Bihar का पैसा एजुकेशन और हेल्थ और पलायन पर Bihar के बाहर जाता है। आपकी इच्छा शक्ति क्यों नहीं है सरकार की कि जो बीस हजार करोड़ सालाना हम एजुकेशन पर बाहर भेजते हैं, जो लगभग सत्रह हजार करोड़ रुपया हेल्थ पर बाहर जाता है, तो बीस और सत्रह लगभग सैंतीस हजार करोड़। और जो मजदूर बाहर जाते हैं मेहनत करने के लिए, जो मजदूर यहां पर रहता तो वह जो खुदरा बाजार में जाके सामान खरीदता है, जहां रहता है उसको देता है, पैसा भी मजदूर को बचता है और Bihar को पैसा भी होता है। तो लगभग 9000 करोड़ रुपया मजदूरों का पैसा बाहर जाता है। तो 37 और 9 को जोड़ दीजिए सर, इतना हजार करोड़ तो सीधा आप।
मैं बहुत बहुत अच्छे विजन के साथ आप अपनी बात रख रहे हैं, क्योंकि मेरे को खत्म भी करना होगा, आप अपनी बात रखिएगा।
सर एक तीसरी बात सर, तीस मैं तीसरी बात मैं आपको बताना चाहूं, मैं आपका सब सवाल लूंगा।
और जी एक फिर आखिरी सवाल भी छोटा सा लेना होगा, इसलिए चाहूंगा जल्दी से बात फिनिश कीजिए।
पर्यटन को कभी किसी ने डेवलपमेंट नहीं किया। हमारे यहां महाभारत, हमारे यहां सूर्य शून्य की शुरुआत आर्यभट्ट, हमारे यहां बुद्ध, हमारे यहां महावीर, हमारे यहां नानक, हमारे यहां गुरु गोविंद, हमारे यहां तेग बहादुर जी भी आए, हमारे यहां सीता, हमारे यहां वाल्मीकि, हमारे यहां वैशाली, हमारे यहां पाटलिपुत्रा, हमारे यहां अशोक, हमारे यहां हिंदू का पिंडदान, हमारे यहां विश्वविद्यालय नालंदा, हमारे यहां विक्रमशिला, हमारे यहां राजगीर, हमारे यहां वैशाली।
हमारे यहाँ पप्पू यादव है, तो ये बताइए आत्मनिर्भर Bihar, क्या पप्पू यादव जी उस सपने को साकार करेंगे अगर जनता ने मौका दिया अगली बार?
सर हम हमको सर मेरा एक बात क्लियर आप समझिए, आप आत्मनिर्भर Bihar बिना पीस और प्रोस्पेक्ट के, अब हमको समझ में नहीं आता ये संजीव झा जी को कहां से पीस नजर आया।
बस आखिरी सवाल यही है, जवाब बस अपना दीजिएगा, कंप्लीट कीजिए।
सर 1,90,000 लोगों का सिर्फ 2019 में मर्डर हुआ है। अभी पूर्णिया में परसों एक जय सिंह को गोली मार दी गई। ये जो लोगों को पता नहीं है सर, इस यह Bihar के रक्त रंजीत पर मैं जाऊंगा तो अनर्थ होगा। अब मैं बात करना चाहूंगा सर, किससे सवाल किए, किससे किससे?
मैंने भी सवाल किया था इस बारे में, आपने भी सुना, मैंने भी सवाल किया था।
गोबर पर आप घी डालेंगे, किससे सवाल करते हैं आप सर?
देखिए शब्द शब्दों शब्दों का थोड़ा सा, शब्दों की मर्यादा अगर बनी रहे, हाँ नहीं नहीं मैं मैं लेकिन भाव नहीं होना चाहिए, भाव इसमें देखिए इस मंच की गरिमा है, आप हमेशा पूरी गरिमा तरीके से बात रखते हैं अपनी, मैं चाहूंगा बिल्कुल।
सवाल आप सर, सर मैं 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 गोबर की, मैंने बहुत क्लियर कहा, सवाल आप किससे करते हैं सर? ये Bihar की जो स्थिति है, नहीं नहीं बहुत क्लियर है सर। मैं आपको बहुत बहुत क्लियर आपको कहना चाहूंगा कि सर Bihar के बेरोजगारी की स्थिति आप समझिए। मैं अंतिम में आपसे इतना कहूंगा कि Nitish Kumar जी डेली लाठी चार्ज करते हैं। अभी 7 बार लाठी चार्ज हुआ बच्चियों और बच्चे पर। सिर्फ उन्होंने यह कहा, आप किसी भी रोजगार को उठा करके Bihar का देख लीजिए, कोई भी। अब नियोजित और संविदा जो 10,73,000 Nitish Kumar जी ने जो बहाल किया था, अब आप उसको भी कह रहे हैं कि मैं उसको कैंसिल करूंगा। और जिसको नए बहाली, जिसको नए बहाली के रूप में आप लाना चाहते हैं, जो कह रहा है कि आप उसको कंप्लीट रूप से पारदर्शी करिए, तो हमारी बच्ची धरना पर बैठी हुई है। जब कोई इंजीनियर बीटेक, जब कोई यूपीएससी, जब कोई बीपीएससी की लड़ाई होती है, जब कोई एमटेक की बात होती है, जब कोई इंजीनियरिंग की बात होती है, तो आप स्थिति उठा करके देखिए, कभी भी रोजगार नहीं मिलता है। हालात क्या है Bihar के, आप इसको थोड़ा समझने का प्रयास कीजिए। सर 40 यूनिवर्सिटी चाहिए Bihar को, 40।
चालीस यूनिवर्सिटी और लगभग चालीस टेक्निकल कॉलेज चाहिए Bihar को।
पप्पू जी बिल्कुल मैं समझ रहा हूं बात को, और जिस तरीके से आप बातों को रखते हैं आ, बहुत अच्छा लगता है। और यही हमारी आपसे गुजारिश, मैं इसको कहूंगा कि आप लगातार जमीन पर उतरकर लोगों के बीच में समस्या के समय खड़े होइए, इसी तरह से मसलों को रखिए, पूरी बेबाकी से बातों को रखिए, पूरी पूरी बात आप रखिए।
नहीं, मैं सर मुझे तो एक बात, मैं सिर्फ जी मैं जी Bihar झारखंड से एक बात कहना चाहूंगा, Zee Bihar Jharkhand से एक बात कहना चाहूंगा कि Zee Bihar Jharkhand जिन चीजों को बेहतर तरीके से समाज के बीच आता है, और आप बहुत पॉपुलर हैं Bihar में, आप इसको समझिए। मैं चाहता हूं थोड़ा तथ्यों पर और उन चीजों को लाइए जो कॉमन व्यक्ति की जरूरत है। व्यक्ति का मार्केटिंग मत करिए, कॉमन व्यक्ति की जरूरत है, नीड्स है उसकी इकोनॉमी, उसका।
देखिए व्यक्ति की मार्केटिंग में तो पप्पू यादव जी भी यहां पर आए हुए हैं, अगर आप ऐसी बात कहेंगे तो हाँ, क्योंकि पप्पू यादव को मार्केटिंग की जरूरत नहीं है।
सर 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 पीस, सर मैं आपको एक बात बता दूं, पीस और नहीं, आप भी जानते हैं मुझे जरूरत नहीं है।
वही वही है, तो यहां पे जो भी आता है किसी को मार्केटिंग की जरूरत नहीं, मैं खुद बोल रहा हूं इस चीज को, तो इसीलिए आप अपनी शब्दों से अपनी बातों को ही काट रहे हैं।
मैं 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 एक रिक्वेस्ट करूंगा सर, सर मैं एक बात कहूंगा, पीस और प्रोस्पेक्ट, ये जो Bihar की स्थिति है सर, उसको आप बहुत गौर से देख लीजिए। एक तरफ Bihar के लोगों लोगों की मानसिकता फर्स्ट चेंज होनी होगी।
पप्पू जी ठीक है,
पूरा देश लड़ रहा है, लेकिन Bihar के किसान जो आज सबसे बुरी स्थिति है सर, हम ग्यारह सौ, आठ सौ, सात सौ रुपया भी अपने अनाज की कीमत नहीं लगा।
पप्पू जी बहुत डिटेल में चले जाएंगे। मैं बस मैं मैं धन्यवाद करता हूं आपको और ये कहूंगा कि लगातार इसी बेबाकी से बात रखिए, हर मंच पर मुखर होकर इसी तरह से सवालों का जवाब दीजिए, जनता के सामने जाकर हमेशा मुद्दों में समस्याओं में खड़े रहिए।
तो
हमारे से भी आप अपनी बात रखिए, हमको धन्यवाद नहीं चाहिए हमको किसी भी तरह का, लेकिन कोई भी मीडिया हाउस, कोई भी न्यूज चैनल इलेक्शन के बाद अगर पूर्णिया में दिखाई दिया हो इतने बड़े सेटअप और इस पूरी तैयारी के साथ, इतनी बड़ी टीम के साथ, हमें धन्यवाद किसी का नहीं चाहिए।
अंत में मैं संजीव जी को, अंत में अंत में मैं संजीव जी को, जिन्होंने एक बेहतर इंसान है, पहले तो मैं यह इनको बोलूंगा, ये शराब की बात कर रहे थे, मुझे तो आप पर आश्चर्य होता है।
लेकिन लेकिन जी
आठ हजार करोड़ रुपए का, चार हजार का बजट था शराब का, और आठ हजार तीन सौ बहत्तर रुपये का शराब का पैरेलल इकोनॉमी चल रही है Bihar में। जिसके पास साइकिल था ना Bihar में, उसको तीन माला बिल्डिंग है और बत्तीस एसी लगा हुआ है शराब के सिर्फ बिजनेस से।
ठीक है, बिल्कुल समस्याएं बहुत सारी हैं और हम वही कहते हैं कि समस्याओं को आप आगे चलकर रखिए, क्योंकि आपने आप जनता के दरबार में गए, मौका नहीं मिल पाया।
और हमारे और हमारे सर सर मैं आपको एक बात कहूंगा सर, सर सर शराब की शराब की इकोनॉमी शराब की इकोनॉमी, पैरेलल इकोनॉमी, Bihar का पैसा 8,400 करोड़, उसकी पैरेलल इकोनॉमी हुई 14,372।
देखिए एक सेशन और है मेरे को, इसलिए प्लीज खत्म करना है। मैं मैं आपको दस सेकंड दे रहा हूं, मैं दस सेकंड दे रहा हूं आपको।
सर मैं आपसे एक बात पूछूंगा, ये पैरेलल इकोनॉमी जो शराब की है, जो बंगाल, नेपाल, झारखंड, उत्तर प्रदेश और हरियाणा को जाता है, क्या ये आठ हजार चार सौ, तेरह हजार तीन सौ बहत्तर इकोनॉमी Bihar के पास रहना चाहिए था या नहीं?
इसमें बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं है कि शराबबंदी के बाद भी शराब की खेप जब पकड़ी जाती है और अवैध तरीके से आती है, उनकी खबरें लगातार दिखाई जाती हैं।
अब सर इकोनॉमी पर बात करिए ना
लेकिन वो लोग भी जो सामने आते हैं और जो कहते हैं कि शराबबंदी के बाद उनके परिवार को फायदा हुआ है, उस रूप को भी देखना और समझना चाहिए।
सर, हमको तो बता दीजिए ना सर।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया,
आपको बहुत बहुत धन्यवाद और संजीव जी को बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने एक बेहतर प्लेटफॉर्म को पूर्णिया कमिश्नरी से चुना।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत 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 धन्यवाद।
मैं Bihar सरकार से पूर्णिया के लिए दो आग्रह करूंगा। एक महानंदा बेसिन बांध,
विजय खेमका जी मेरे साथ जुड़ेंगे, मैं बात करूंगा उनसे इन सवालों।
एक महानंदा बेसिन, एक महानंदा बेसिन बांध।
मैंने पहले से सवाल रखे हुए अपने दिमाग में ये।
दूसरा, ये डबल इंजन की सरकार है, दिल्ली में भी यहां है, पूर्णिया में हाईकोर्ट का बेंच की स्थापना।
बिल्कुल दोनों सवालों पर जवाब लूंगा और मैं अपने सहयोगी, अपने मैं नोट कर लूं क्या फिर?
दो, तीसरा, तीसरा सर, तीसरा सबसे बड़ी बात है, जो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट है वो है कि पूर्णिया कमिश्नरी का सबसे ज्यादा यदि भारत में कहीं पलायन है तो वो पूर्णिया कोसी कमिश्नरी से।
हाँ जी,
हम बीमारी से जाने जाते हैं, पलायन से जाने जाते हैं और बेरोजगारी से जाने जाते हैं। हम आग्रह करेंगे सरकार को कि पूर्णिया और कोसी मिथिला, जो आज मिथिला राज या मिथिला मैथिल और अंगिका मिला के एक राज की कल्पना होती है, इसलिए होता है कि वह एक पैकेज चाहता है। नीतीश बाबू मिथिला कोसी सीमांचल मिला करके एक ऑटोनॉमस बॉडी बनाए और यहाँ के रोजगार को और यहाँ के मक्का पर आधारित डेवलपमेंट को, यहाँ जो सबसे ज्यादा मखान, मक्का, दूध और फल और सब्जियों पर जो आधारित है, इस एग्रो बेस को कैसे बनाए, यह मेरा आग्रह होगा।
हम्म हम्म
सरकार से मैं ये आग्रह करूंगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद।
और मैं प्रदीप सिन्हा जी से आग्रह करूंगा और अपने सहयोगी मयंक से कहूंगा कि पप्पू यादव जी के लिए मोमेंटो वो यहां पर मंच पर लेकर आए। और साथ ही साथ मैं आग्रह करूंगा अपने वरिष्ठ सहयोगी रजनीश, जो कि Zee Bihar Jharkhand चैनल के Bihar राज्य के ब्यूरो चीफ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद पप्पू यादव जी, आप आए और अपनी बातों को रखा और समय पर आते हुए और सबकी बातों को सुनने के बाद आपने अपनी बातों को भी रखा। अगला सेशन विजय खेमका जी के साथ होना जा, होने जा रहा है और हमने अपनी पूरी टीम का यहाँ पर जिक्र किया। हमारी नोएडा और दिल्ली से यहाँ पर टीम आई है, पटना से हमारे साथी यहाँ पर आए हैं। लेकिन इसके अलावा मैं विशेष तौर पर बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा अपने सहयोगी मनोज कुमार जी का, जो कि हमारे पूर्णिया जिले के रिपोर्टर हैं।
और उनके विशेष सहयोग के जरिए हम इस कार्यक्रम को आगे बढ़ा रहे हैं। विजय खेमका जी का स्वागत करना चाहूंगा मैं मंच पर। विजय खेमका जी पूर्णिया सदर के विधायक मंच पर आए और इस कार्यक्रम में अगले सेशन में हम आपसे कुछ सवाल लेंगे, क्योंकि कई सारी बातें यहां पर निकल कर आई हैं।